आपने memes देखे होंगे कि अब iPhone खरीदने के लिए kidney बेचनी पड़ेगी एक आदमी ने इसे seriously ले लिया Nigeria के एक student ने अपनी kidney ही बेच दी so that वो अपनी girlfriend के लिए iPhone 14 खरीद सके देखो ये कितना खुश है वही चाइना के एक कपल ने अपनी बच्ची ही बेच दी iPhone के लिए उसके bond होने से पहले ही उसकी deal कर ली और पैसे से iPhone और luxury items खरीदे अब ये कपल जेल में है बट चाइना का जो सबसे पहला case था वो था 2011 का उस ताइम iPhone 4 खरीदने के लिए बंदे ने किड्नी बेच दी फ्लैक मारकेट के जो बंदे involved थे उनको तो पकड़ लिया गया था बट ये बंदा कोट तक नहीं जा पाता ट्राइल्स के लिए क्योंकि ये bedridden है for life अब ये नहीं पता कि ये memes actual incidents पे बने थे या फिर ये ऐसे ही है